कार्तिक पुर्णिमा दोजार ताइस कार्तिक पुर्णिमा 26 या 37 नॉम्बर कब है नोट करें सही तारिक और पूजा मौरत कार्तिक पुर्णिमा और देव दिवालिक की डेट को लेकर लोगों में कन्फ्यूजन बना हुआ है जाने कार्टिक पुर्णिमा का असनान वर्त कब्र किया जाएगा और देव दिवाली किस दिन मनाई जाएगी पद्दम, असकंद, बरम, पुरानो कार्टिक पुर्णिमा को बहुत महत्मुन माना जाता है मानियाता है कि कार्टिक पुर्णिमा के दिन स्रीहरी विस्नू मत्यसेवातार में जल में निवास करते हैं ऐसे में जो लोग इस दिन गंगा असनान करते हैं उन्हें अमरित के समान गुन मिलते हैं इस दिन असनान, सत्वर्थ, विष्णू और महालच्मि की पूजा और दान का खास महतु है वेसे तो कार्तिक पुर्णिमा पर देव दिवाली मनाते हैं लेकिन इस बार पंचान भेद के कारण दोनों पर अलग-अलग दिन मनाए जाएंगे आए जानते हैं देव दिवाली और कार्तिक पुर्णिमा की सही डेट असनान दान मुहरत और महतुर्ण। कार्तिक पुर्णिमा 26 या 27 नौंबर 2023 कब है पंचान के अनुसार कार्तिक पुर्णिमा 26 नौंबर 2023 को दोफर 3 बज़ कर 30 मिनट से सुरू होगी और अगले दिन 27 नौंबर 2023 को दोफर 2 बज़ कर 45 मिनट पर इसका समापन होगा उदै तिथी के अनुसार कार्तिक पुर्णिमा 27 नौंबर 2023 को मनाई जाएगी इसी दिन सत्नरायन भगवान की पूजा पुर्णिमा वर्थ कार्तिक गंगाशनान दान करना उत्तम होगा पहले 26 नौंबर 2023 रविवार को है क्योंकि जब पुर्णिमा तिथी परदोसकाल में विद्मान होती है उसी दिन देव दिवाली मनाई जाती है हिंदु धर्म के अनुसार इस दिन देवतागन धर्ती लोग पर आते हैं और भक्त उनके नीमित साम को दिवदान करते हैं इसी रात को लच्मी पूजा भी की जाएगी और चनर्मा को अर्गी दिया जाएगा कार्तिक पुर्णिमा दोजर तैस मुहरत पुर्णिमा असनान सुबा पांच बजकर पांच मिनट से सुबा पांच बजकर अठावन मिनट तक सत्यस नॉम्बर दोजर तैस सत नरायन वर्थ पूजा सुबा साड़े नो बज़कर से आपके सुबा स 10 बज़कर 49 मिनट तक 27 नुवंबर 2023 को परदोस काल दिपदान साम 5 बज़कर 24 मिनट से रात 7 बज़कर 5 मिनट तक 26 नुवंबर 2023 को चनर्मा पूजा साम 4 बज़कर 29 मिनट में 26 नुवंबर 2023 को लच्मी पूजा 26 नुवंबर रात 11 बज़कर 31 मिनट से 37 नुवंबर 2023 पराता 12 बज़कर 35 मिनट तक कार्तिक पूर्निमा असनान महत्व धार्मिक मानियता अनुसार कार्तिक पूर्निमा पर गंगा नदी में असनान करने से 1000 बार गंगा असनान करने के समान पर मिलता है वेक्ति के जन्मों के पाप धुल जाते हैं उसे आर्योगी की प्राप्ती होती है इस दिन गंगा किनारे ही अन धन वस्तर गरम कपड़े का दान करने से माल अच्मी बहुत खुस होती है देव दिवाली क्यों मनाते हैं देव दिपावली अधर्म पर धर्म की जीत का परतिक है मानियता अनुसार कार्थिक पुर्णिमा तिथी पर भगवान ने तिर पूरा सूर्ट नामक राठ्षस का वद किया था उसके वद से खुस होकर सभी देवी और देता कासी नगरी पहुंचे वहाँ पर गंगास्तान के बाद दिप जलाए और संकर जी की उपास्मा की तो आप देव दिवाली और कार्थिक पुर्णिमा का सही मूरत और डेट जान चुके होंगे धन्यवाद